C.M. कहलोत ने आपको बता दे इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जहांपर C.M. ने अपने पास कई विभाग रखे हैं वितिग्री एवम कर रक्षा सारे जो बड़े विभाग हैं अपने पास रखा है और C.M. बड़े जो बड़े विभाग है C.M. बड़े जो बड़े विभाग है पीकाराम जूली को सामाजी की नयाए एवम आधी कारिते विभाग मिला है गोविन्द मेखवाल आपदा परबंधन एमम सहायता विभाग शकुंतला रावत को द्योग सारभ जनिक उपक करम और देवस्थान अरजुन सिंग्बामानिया को जन जाती दिकास का सुतन प्रभार और हमारे विरो हेड सुषान पारिक जुड़े हुए हैं जादा जानकारी के साथ सुषान अब विभागों का बटवारा हो गया है जिसका इंतजार किया जा रहता है इंतजार खत्म हुआ इसे कैसे देख रहे हैं राजनितिक जो हैं और कितना बैलन्स है विभाग देखिए बहुत इंतजार था आकिरकार इंतजार खत्म हुआ अलग अलग जो योगताएं हैं मंत्रियों की उनके अनुसार उनके अनुबव को देखते हुए जिमेदारियां दी गई है मुक्या मंत्री अशोग गैलोत ने अगर हम सुरक्षा के लिहाज से बात करें पुलिस और कानुन विवस्ता के लिहाज से बात करें तो उन्होंने राजिंदर यादव को ग्रह राजिया मंत्री की जिमेदारी दी है यानि एक लगातार जो मांग की जा रही थी विपक्ष की और से कि राजस्तान में कोई ग्रह मंत्री नहीं है, मुख्या मंत्री बहुत व्यस्त रहते हैं, मीडिया को भी लगता था कि कई सारे ऐसे मसले हैं जिनमें अगर हमें जानकारी चाहिए तो वो संभवत है सीम से नहीं उबलब दो पाती, लेकिन इसके साथ साथ राजिंदर गुडा को भी अगर हम देखें तो उनके पास भी कुछ जिम्मेदारियां सीम ने दी हैं, उनमें होमगार्ड, सिविल डिफेंस का विभाग उनके पास रहेगा, ग्रह विभाग देखने वाले मेरे दो साथी अभी विश्नु और शरद हैं, पहले विश्नु जी से बात करते हैं, व फाइनली अब ऐसा ग्रह मंतरी, ग्रह राज्य मंतरी के तोर पर राजिंदर यादव मिला है, जो परदेश की कानुन विवस्ता को और बहतर कर सकता है, बहतर मोनिटरिंग की जा सकती है, और सियम जिनके पास बहुत काम रहता है, रेगुलर जो मिटिंग उनको करनी पड़ था, ऐसे में जो विपक्स की ओर से लगातार आरोप लगाये जा रहे थे, कि यहाँ पर ग्रह मंतरी अलग से नहीं है, जिससे अपराद बढ़ते जा रहे हैं और कानुन विवस्ता की इस्तेती से बत्तर हो रही है, ऐसे में अब अगर राजिंदर यादव को लगाए, तो वो इसकी पूरे विभाग की नस्दीक से समिक्सा कर पाएंगे, हालांकि मुख्य मंतरी भी समय समय पर समिक्सा कर पा रहे थे, लेकिन चुकि मुख्य मंतरी के पास पूरे प्रदीश के विविन सरकार का दाई तो था, भारता, यानि यह कह सकते हैं कि अधिक भारता, ऐसे म अब राजिंद्रियादों को अगर विभाग मिला है तो वो ज्यादा नस्दीक से और ज्यादा समिक्सा कर पाएंगे, कि कहां कहीं कमी आ रही है तो उसको दुरूस्त कर पाएंगे, और सिधे डारेक्ट अफसरों से भी उनका संपर्क हो पाएगा, क्योंकि अभी तक यह हो अब सीधे डारेक्ट राजिंद्रियादों के मारफत निकल सकेंगी, और कुल मिला की ही का जा सकता है कि जो कानून विवस्ता है प्रदेश की, उसमें एक फुल फ्लेस है, नहीं सही, केवल एक ग्रहर राजिय मंत्री मिल गया है, जिससे जो कानून विवस्ता की स्थेती है उसमें ब्रॉबर नजर रह पाएगी जहां समवेदन शिल्टा जादा है, क्राइम रेट जादा है, और लगातार मुख्यमंत्री की कोशिशों के बावजूद सिती उतनी बहतर नहीं हो पा रही, ग्रहर राजिय मंत्री के बाद लगता है, बदलाव आएगा, पुलिस इंग और बहतर किया जा सकेगा, और जहां समय नहीं दे पाते थे कि इन सारी चीजों पर पहलों पर ध्यान रख सके, तो उस दुरान डीजी, एडीजी जो होते थे, रिव्यू मिटिंग भी लेते थे, वहां खुछ जाके मॉनेटरिंग करते थे, लेकिन जब अब ग्रहर राज्यमंत्री मिल गया है, राजंद सकेगा, लोगों को जल्दी न्याय मिल सकेगा, इस तरह की विवस्ताएं आने वाले समय में हमें बहतर देखने को मिल सकती है, पुलिस का विवार और बहतर हो, तो उसकी भी लगता है कि शरद बहतर मॉनेटरिंग हो पाएगी, बिल्कुल जिस तरह से सीम अशोक गहलोत ने पहले कारता कि एक जनवरी को पुरे प्रदेश में स्वागत कक्ष का मुदगाटन करवाएंगे, लेकिन उसकी मॉनेटरिंग कहा जा सकता है कि इतनी तेजी से नहीं हो पाती, क्योंकि खुद सीम एक एक थाने पर जाके या विभाग पर नजर नहीं रख सकते, लेकिन जब ग्रहराज्यमंत्री मिल गया तो निश्ची तोर पर वो देखेंगे कि कहां पर कितनी चीजें पूरी हो पाई है, कितनी वाले समय में हम देख सकेंगे, और साथ ही जिस तरह से बढ़तियों की अगर बात की जाए, कॉंस्टेबल भरती अब यहां पर निकल चुकी है, तो उसकी मोनिटरिंग किस तरह से उन पर नजर सीधा एक ग्रहराज्यमंत्री के तोर पर वो रख सकेंगे, तो जो भी काम हों और वो नाम है प्रताफ सिंग खाचारियावास का, ऐसी क्या वज़े थी कि परिवान विभाग से बदल कर इन्हें खाद और नागरी कापूर्ती विभाग में डाल दिया गया? अगर कोई ऐसा ठोस कानून बन जाता है, तो निश्य तोर पे एक यादगार भुमिका उनकी रहेगी, लेकिन इस पोर्टफोलियों में या उससे पहले कहें मंत्री मंडल में, सबकी नजरें इस बात को लेकर थी, कि जो पहली बार इतनी बड़ी तादाद में दली चेहरे शामिल किये गए हैं, चार दली जो है विधायकों को मंत्री बनाया गया, उनको कौन-कौन से पोर्टफोलियों मिलेंगे, तो ममता बोपेश की हम बात करें, उनके पास पहले की तरह महिला और बाल विकास विवाग रहने वाला है, इसके लावा बजला जातव को P.W.D. केमिनेट बने हैं, और ऐसा विवाग जो सीधे तोर पे जनता से जुड़ा हुआ, कई विधानसवा चेतरों में इस डिपार्टमेंट की परफॉर्मेंस ही पार्टी की हार और जीत्या करती है, सटकों की खस्ता हालत से पार्टी को नुकसान होता है, और सीम चाहते भी हैं क इस डिपार्टमेंट में और बहतर डंग से काम हो, सचिन पाइलेट जब मंत्री बने थे, उनके पास ही महकमा था, इसके अलावा टीकाराम जूली, सोशिल जस्टिस, ये भी मास्टर बहुनलाल मेगवाल का डिपार्टमेंट, उनके बाद अब टीकाराम जूली जब प्रम होगा, हम बात कर रहे हैं, गोविंदरा मेगवाल की, खाजुवाला से आते हैं, और डिजास्टर मेनेजमेंट और रिलीफ डिपार्टमेंट इनके पास रहेगा, पॉलिसी प्लानिंग भी इनके रहेगा,